हे गाईज, वेलकम बाग तुदी चैनल, चैनल पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है तो करवा चोत का वृत आने वाला है, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नहीं हैं, अभी तक आप लोगों इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथी बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो प्लोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सपाए तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को तो करवाचोत के फर्स के बात करें तो हिंदू धर में करवाचोत वर्त का तयार महिलाओ के लिए बेहदी खास माना जाता है हिंदू पांचांग के अनुसार आश्विन मास के शुकल पक्ष की चतुर्ती दिती को करवाचोत वर्त रखा जाता है इस दिन सुहागिन महिलाई सुर्योद्य से सर्गी खाकर पूरे दिन निर्जला और निराहार रहेकर पती की लंबी आयू की कामना करती है और रात के समय भगवान श्रीव और माता पारवती की पूजा की जाती है पती के स्वास्ते, दिरगायू और निरोगी होने की कामना की जाती है माईलाई चंदर दर्शन के बाद वृत खोलती है तो करवा चोत को शास्तरों में सोभाग्य वृत्धी का वृत माना जाता है जोतिश आचारियों के अनुसार करवा चोत के दिन राशी के अनुसार वस्तर पहनने से वेवाई की जीवन खुशाल रहता है तो बारा की बारा राशीयों में जानेंगे कि किस दिन करवा चोत के दिन आप कौन सा कलर पहन सकती है अगर आपकी राशी मेश है तो मेश राशी की महिलाए करवा चोत के दिन गोल्डन रंग की साड़ी या लेंगा या सूट जो है सील का वो पूझा कर सकती है उन से पहन सकती है कपड़े तो वो शुब है उनके लिए अगर आपकी राशी व्रशब है तो आपको सिल्वर रंग के वस्तर धारन करना शुब माना जाता है करवा चोथ के दिन अगर आपकी मिथून राशी है तो हरे रंग का वस्तर आप धारन कर सकती है करक राशी के लिए लाल रंग शुब माना जाता है और अगर आपका सिंग राशी वाले हैं तो लाल औरेंज या गोल्डन रंग के वस्तर आप लोगों के लिए शुब माने जाते हैं। मकर राशी वालों के लिए नीला रंग शुब माने जाता है। इन्फोर्मिशन दे दी है कि किस दिन आपको कौन से कलर के कपड़े पहनने हैं। उमीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलेगा। साथ ही चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजे। और आप मुझे शोचल मीडिया पर भी फोलो कर सकते हैं। प्रेस कर सकते हैं। झाल झाल